आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने Redmi या फिर MI के फ़ोन में Outgoing Call Problem आ रही है, यानी कि आउटगोइंग कॉल से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आप अपने फ़ोन के डायलर पर क्लिक करके रखिए या फिर प्रेस करके रखिए। उसके बाद ऐप इन्फो पर क्लिक करिए। अब उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करिए। क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। ये सेटिंग्स करने के बाद अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके ऐप्स वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सर्च करना है फ़ोन सर्विस। यहाँ पर फ़ोन सर्विस पर क्लिक करिए और सेम प्रोसेस आपको करना है। तो यहाँ पर फ़ोन सर्विस पर क्लिक करके सेम प्रोसेस फोर्स स्टॉप करके ओके करिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करिए। उसके बाद बैक आइए, ऐप्स में एक ऑप्शन आएगा सिस्टम ऐप सेटिंग्स, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा कॉल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा नीचे एडवांस सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा कॉल बैरिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल बैरिंग पर क्लिक करिए। अब जिस सिम से आपको Outgoing Call Problem आ रही है उस सिम को सेलेक्ट करिए और यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा आपको, आपकी कॉल सेटिंग्स यहाँ पर रीड होगी। अब उसके बाद आपको चेक करना है, यहाँ पर अगर आपका ऑल आउटगोइंग कॉल्स वाला ऑप्शन चालू है तो आप इसे बंद कर दीजिए। यहाँ पर अगर आपका ऑन होगा ये इस टाइप से तो आप इसे क्लिक करके ऑफ कर सकते हैं। इस ऑप्शन को आपको जरूर बंद कर देना होगा। उसके बाद बैक आइए। अब आपको सेटिंग्स में ही एक ऑप्शन मिलेगा नीचे की तरफ मोर सेटिंग्स। अगर मोर सेटिंग्स का ऑप्शन नहीं है तो कनेक्शन एंड शेयरिंग पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आएगा reset wifi mobile network and Bluetooth. More settings में ये ऑप्शन हो सकता है, अगर मोर सेटिंग्स का ऑप्शन नहीं है तो कनेक्शन एंड शेयरिंग में आकर इस पर क्लिक करिए और जिस सिम से आपको Outgoing Call Problem आ रही है उसे सेलेक्ट करके नीचे रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करिए। अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए। उसके बाद ओके का ऑप्शन आएगा, ओके करिए। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, ओनली आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी। अब ये सब प्रोसेस करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आउटगोइंग कॉल से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।